Hello friends, recipe pitaara channel में मैं रंजू जी आप सबका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, अगर आप हर रोज़ एक ही तरह की लौकी की सब्ज़ी खाते खाते बोर हो गए हैं, या तो आपके बच्चे या आपकी फैमिली में कोई भी सदस्य लौकी खाने से आनाकानी करता है, तो लौकी की इस डिश को ज़रूर आजमाइए। तो मैंने लिया है एक लौकी और एक कटोरी मैंने चने की दाल ली है। चने की दाल को मैंने रात भर पानी में भिगा करके रखा था और आधी कटोरी मैंने ली है मसूर की दाल। तो सबसे पहले लौकी को हमने साफ पानी से धो करके कपड़े से पोंछ लिया है और इस तरह से हम छिलका उतार लेंगे लौकी का। आपके घर में कोई भी सब्जी बन रही हो, सब्जी को काटने और छीलने से पहले अगर धो लेंगे तो सब्जियों के पोषक तत्व और विटामिन्स पानी में घुलने से बच जाएंगे और सब्जियों में बरकरार रहेंगे। तो लौकी का छिलका हमने उतार लिया है। अब लौकी को दो भागों में डिवाइड करेंगे और जिस तरह से हम सब्जी कट करते हैं उसी तरह से लौकी की कटिंग करेंगे, क्योंकि बनानी तो मुझे लौकी की ही सब्जी है, लेकिन तरीका थोड़ा सा डिफरेंट होगा। और हाँ, एक ख़ास बात और, इस लौकी की सब्जी में हमने कहीं भी लहसुन या प्याज का प्रयोग नहीं किया है। तो अगर आप लहसुन प्याज नहीं खाते हैं तो इस तरह की सब्जी बना सकती हैं। या तो आप लहसुन प्याज खाना पसंद करते हैं तो मैं आगे आपको बता दूंगी कि उसको भी इसमें कैसे ऐड करना है। तो लौकी की कटिंग करने के बाद चलिए लौकी में छौंक लगाते हैं और बहुत ही लाजवाब सब्जी बना करके रेडी करते हैं। तो दूसरी साइड में मैंने कढ़ाई रख दिया है गर्म होने के लिए। कढ़ाई में दो से तीन चम्मच सरसों का तेल डाल दिया है। अगर आप इस सब्जी को सरसों के तेल में नहीं बनाना चाहते हैं तो हाफ घी ले सकते हैं और हाफ कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं जो आपके पास अवेलेबल हो। तो तेल अच्छे से गर्म हो गया है। मैं इसमें एक चम्मच ज़ीरा डाल दूंगी और टेस्ट के अकॉर्डिंग मैंने ली है लाल कटी हुई मिर्च। आपके पास लाल या हरी मिर्च जो भी हो आप ले सकते हैं। एक चम्मच मैंने दरदरा कुटा हुआ अदरक लिया है और 10 से 15 ली है मैंने करी पत्ता, जिसको मैं थोड़ा सा जीरा और हरी मिर्च को चटकने के बाद डालूंगी। इसी के साथ मैंने लिया है कटा हुआ टमाटर। टमाटर को भी मैं इसमें ऐड करूंगी और टमाटर को थोड़ा सा सॉफ्ट होने देंगे मीडियम टू लो फ्लेम पर। या तो आप हाई फ्लेम पर इस सब्ज़ी को बना रहे हैं तो लगातार चलाते रहें। और दो से तीन तेज़पत्ता लिया है मैंने। इसी के साथ मैं कुछ मसाले भी इसमें ऐड करूंगी। मसाले में मैंने लिया है लगभग आधा चम्मच गरम मसाला, एक छोटा चम्मच भर करके मैंने लिया है धनिया का पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग लिया है नमक। तो सारे मसाले को एक साथ मिक्स करेंगे और टमाटर को अच्छे से गल जाने तक इसको पकाएंगे। तो टमाटर काफ़ी अच्छे से गल चुका है, मुझे लग रहा है कि कढ़ाई के तले में चिपक भी रहा है। तो आधा छोटी कटोरी मैं इसमें पानी ऐड कर दूंगी जिससे मसाले जले नहीं, क्योंकि अभी तक मैंने पानी थोड़ा भी इसमें नहीं ऐड किया है। और आ, मसाले भी भुन गए हैं, टमाटर भी सॉफ्ट हो गए हैं। तो बस पानी डाल करके कटी हुई लौकी इसमें ऐड करेंगे, क्योंकि लौकी पानी छोड़ता है, इसलिए मैंने ज़्यादा मात्रा में पानी इसमें ऐड नहीं किया है। क्योंकि मैंने लौकी के साथ दो तरह की दालें ली हैं, चना और मसूर की दाल। तो चने की दाल को तो मैंने रात भर के लिए भिगो करके रखा था, तो पानी से निकाल करके लिया है, इसलिए चने की दाल को पकने में ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं है। और दूसरी दाल मैंने ली है मसूर की दाल, जो सूखी दाल है। तो इन दालों को पकने में थोड़ा पानी की ज़रूरत है, तो मैंने पहले ही मसाले में पानी ऐड कर दिया था। अब सब्जी और दाल को इस तरह से करेंगे मिक्स और इसको कवर करके लगभग 10 मिनट के लिए पकने देंगे मीडियम टू लो फ्लेम पर। बीच-बीच में चेक करते रहेंगे सब्जी जलने नहीं पाए। आप चाहें तो इस प्रोसेस को प्रेशर कुकर में भी कर सकते हैं। और हाँ, इसी तरह की वीडियोज़ हर रोज़ पाने के लिए अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ recipe pitaara चैनल को सब्सक्राइब करें। बेल आइकन के घंटे को क्लिक कर आल बटन को प्रेस करें, जिससे जब भी मैं कोई वीडियो आपके साथ शेयर करूं तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो मैंने 15 मिनट बाद चेक किया, सब्जी बहुत ही अच्छे से पक चुकी है। अच्छी खुशबू के लिए मैं इसमें चुटकी भर हींग ऐड कर रही हूँ, जिससे कि सब्जी बहुत ही स्वादिष्ट और खुशबूदार बनेगी। तो जैसा कि मैंने पहले बताया है कि मैंने इसमें लहसुन प्याज का प्रयोग बिल्कुल भी नहीं किया है। तो अगर आप इसमें लहसुन और प्याज ऐड करना चाहते हैं तो एक बड़े साइज़ के प्याज को छोटे-छोटे टुकड़ों में कट करके तड़का लगाते समय टमाटर से पहले प्याज को भून लेंगे और उसी टाइम पर एक चम्मच लहसुन का पेस्ट भी ऐड कर देंगे। तो लीजिए, बहुत ही डिलीशियस लौकी की सब्जी बनकर हो गई है रेडी। थोड़े बहुत लौकी के पीसेस दिख रहे थे तो मैंने उसको कलछी से हल्का सा प्रेस करते हुए मिक्स कर लिया है। थोड़ी सी धनिया की कटी हुई पत्तियां मैं इसमें डाल दूंगी। लौकी की इस सब्जी को आप चाहें तो लंच में या डिनर में बना सकते हैं। बहुत ही कम तेल में बहुत ही लाजवाब सब्जी बन करके रेडी हुई है। तो लौकी की इस सब्जी को गर्मा-गर्म सर्व करें। सब्जी पर मैंने आधा चम्मच घी लगा दिया है, जिससे सब्जी का टेस्ट और लुक दोनों ही बहुत अच्छा हो जाएगा। थोड़ी सी धनिया पत्ती से मैं इसकी गार्निशिंग कर रही हूँ। तो लौकी की इस सब्जी का वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।